Hello my dear students, welcome to my class. और यह है Class 3 computer का chapter 4 Word Processor MS Word 2016, जिसका एक पार्ट हम कवर कर चुके हैं। उसकी लिंक, उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और हमने ये कवर किया था सेलेक्टिंग टेक्स्ट तक, कि हम टेक्स्ट को कैसे सेलेक्ट करते हैं। और हमें ये स्टार्ट करना था फॉर्मेटिंग टेक्स्ट से, कि हमें सेलेक्ट करने के बाद अगर हम उस टेक्स्ट में फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं, उसको थोड़ा स्टाइलिश बनाना चाहते हैं, उसका कलर चेंज करना चाहते हैं या उसका साइज़ चेंज करना चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें कैसे करेंगे। Formatting means making any changes to the text of a document so that it should look eye catching and attractive. तो हम क्यों किसी भी अपने टेक्स्ट को फॉर्मेटिंग करते हैं ताकि वो थोड़ा सा आई कैचिंग लगे और अट्रैक्टिव लगे। You can format text by modifying the font, font size and colour. तो हम अपने टेक्स्ट को फॉर्मेट कर सकते हैं, हम उसका फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट साइज। फॉन्ट मीन्स जो ये टेक्स्ट होता है, इसका जो ये स्टाइल है इसको फॉन्ट कहते हैं। इसका साइज़ अगर हमें बड़ा चाहिए तो ये फॉन्ट साइज़ हो गया, बड़ा या छोटा। एंड कलर, तो उसका कलर भी हम चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये टेक्स्ट ब्लैक लिखा हुआ है एंड यहाँ पे ये टेक्स्ट ब्लू कलर में लिखा है, तो ये इसका कलर हम इस तरह से चेंज कर सकते हैं। मेकिंग इट बोल्ड, इसको हम बोल्ड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे फॉर्मेटिंग सिर्फ बोल्ड है, बाकी सारा बोल्ड नहीं है, तो ये बोल्ड हो गया। अंडरलाइन, हम किसी भी टेक्स्ट को चाहें तो अंडरलाइन कर सकते हैं। और इटैलिक्स, इटैलिक्स उसमें क्या होता है, जो सेंटेंस होता है, जो वर्ड होता है, वो थोड़ा सा इस टाइप से स्लैंटेड दिखता है। Changing the alignment of the text, हम टेक्स्ट का अलाइनमेंट चेंज कर सकते हैं, यानी कि हम चाहें तो वो सेंटर में हो या साइड में हो, ये चीज़ें हम कैसे कर सकते हैं। अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम इन सारी चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। Changing font of the text, अब टेक्स्ट का फॉन्ट कैसे चेंज होगा। A font is a type face that defines the shape of each character. तो क्या है, ईच कैरेक्टर की जो शेप होती है ना, हर कैरेक्टर की शेप को डिफाइन करता है। You can change the font style of the text to make changes in the appearance of the document. तो हम अपने डॉक्यूमेंट के अपीयरेंस को उसकी फॉन्ट के स्टाइल को चेंज करके चेंज कर सकते हैं। Select the text you want to change, सबसे पहले आपको वो सेलेक्ट करना है text. Then click on home tab. हमने सिलेक्शन सीखा था तो जितना भी आपको सेलेक्ट करना है उतना आप सेलेक्ट करेंगे। देन आप जाएंगे होम टैब पे, click on the drop down arrow of font. यहाँ पे आपको फॉन्ट स्टाइल्स मिल जाएंगे, इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको पूरी एक ड्रॉप डाउन लिस्ट मिलेगी।
अ मेन्यू अपीयर्स, तो ये क्या है, एक मेन्यू ओपन हो गया। Word displays a sample of the selected text in the font you point the mouse on. तो जिस पे भी आप माउस ले जाओगे ना, आपको ये टेक्स्ट उसी उसमें दिखाई देने लगेगा। ये आप इवन जो ये दिख रहा है ये इसी स्टाइल में आएगा। Click on the font you want to use, तो जिस भी फॉन्ट को आपको यूज़ करना है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। The text you selected is change to the new font. तो इस टाइप से देख रहे हैं ये सिंपल है और यहाँ पे आपने इतना सेलेक्ट किया और इसको चेंज किया तो ये नए स्टाइल में आपको दिख जाएगा। To deselect the text click anywhere outside the selected area. तो इसको आपको डीसेलेक्ट करने के लिए बाहर डॉक्यूमेंट में कहीं पे भी क्लिक करना होगा और ये डीसेलेक्ट हो जाएगा। Changing size of the text. अब अगर आप इस टेक्स्ट का, किसी भी टेक्स्ट का साइज़ चेंज करना चाहते हैं, as you can see here कि ये जो हेडिंग है इसका साइज़ बड़ा है और ये जो नीचे पैराग्राफ में टेक्स्ट लिखा है इसका साइज़ छोटा है और यहाँ पे जो लिखा है उसका साइज़ थोड़ा सा और छोटा है। तो इस तरह से क्या हो रहा है, जो ये बुक है ये थोड़ी सी, अ, अट्रैक्टिव लग रही है, इससे समझ में आ रहा है कि ये हेडिंग है, ये पैरा है और ये कुछ स्टेप्स गिवन है। तो इस तरह से अपने डॉक्यूमेंट को थोड़ा सा और डिफाइन करने के लिए इन सारी चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। You can increase और decrease the size of the text in your document. तो अपने डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट का साइज इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। Increasing the size makes reading of the text easier, while decreasing the size helps fit more text on a page. तो साइज़ को बड़ा करने से क्या होगा, उसको रीड करने में थोड़ा सा आसानी होगी और अगर आप उसे छोटा कर देंगे तो कम जगह में ज़्यादा टेक्स्ट आ जाएगा। तो इसके क्या स्टेप्स हैं, select the text you want to change to a new font size. सबसे पहले हमें क्या करना है, टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है। देन हमें होम टैब पे जाना है। Then click on the down arrow of font size. तो जहाँ पे आपको फॉन्ट स्टाइल था ना, जस्ट उसके नेक्स्ट आपको ये मिलेगा फॉन्ट साइज़ की लिस्ट। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे अ मेन्यू अपीयर्स, एक मेन्यू अपीयर होगा जिसमें बहुत सारे साइजेस गिवन होंगे और ये पॉइंट्स में गिवन होते हैं। Word displays a sample of the selected text in the font size you point mouse on. तो जिस पे भी आप क्लिक करोगे, जो आपने सेलेक्ट किया है उस साइज में आपको दिखेगा। आपको जितना चाहिए आप उतना सेलेक्ट कर सकते हो। Click on the size you want to use, जितना आपको यूज़ करना है आप उस साइज पे क्लिक कर देंगे। The text you selected is change to the new size. तो जिस टेक्स्ट को आपने सेलेक्ट किया था वो न्यू साइज में चेंज हो जाएगा। You can also change the font size using the increase font size and decrease font size buttons on the home tab. तो यहाँ होम टैब को आप पर आपको increase and decrease font size भी आपको मिलता है। इसके क्या होगा, एक एक पॉइंट इंक्रीज होता जाएगा। आप इसको चूज़ करके भी यहाँ से आपको मिलेगा। इस पे आप क्लिक करके एक एक साइज भी इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं।
Making the text bold, italic और अंडरलाइन। अब अगर आप टेक्स्ट को बोल्ड करना चाहते हैं, इटैलिक करना चाहते हैं, अंडरलाइन करना चाहते हैं, तो आपको ये स्टेप्स फॉलो करने हैं। इससे क्या होगा, जो इन्फॉर्मेशन है आप उसको एम्फेसाइज करते हैं। Select the text you want to make bold, italic और अंडरलाइंड। सबसे पहले टेक्स्ट सेलेक्ट करना है, then click on home tab पे आपको जाना है। यहाँ आपको तीनों बटन्स मिलती हैं, बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन की बटन्स हैं ये, B for bold, I for italic and U for underline. Click any of the following buttons. तो ये सारी बटन पे आप क्लिक करके इसको अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप शॉर्ट की अप्लाई करना चाहते हैं तो आप कंट्रोल प्लस बी करके बोल्ड कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस आई करके इटैलिक कर सकते हैं एंड कंट्रोल प्लस यू करके अंडरलाइन कर सकते हैं। The text you selected appears in the new style. यहाँ पे क्या किया है, इस टेक्स्ट को बोल्ड कर दिया है। This example applies bold style to the text. तो इससे क्या हो गया, जो टेक्स्ट है वहाँ पे बोल्ड हो गया। अगर आपको इटैलिक करना है तो इटैलिक कर सकते हैं। जैसे आपको ये दिख रहा होगा, ये थोड़ा सा स्लैंटेड है बाकी सारे टेक्स्ट से, तो ये इटैलिक है। अगर आप इटैलिक प्रेस करेंगे तो इस टाइप से हो जाएगा। To remove the bold, italic और underline style, repeat step 1 2 3। तो अगर आपको इसको रिमूव करना है, आपको नहीं चाहिए बोल्ड, आपको अंडरलाइन नहीं चाहिए, तो आपको ये सारे स्टेप्स रिपीट करने हैं। यानी कि आपको अगेन इसी बटन पे क्लिक करना है। अगर ये प्रेस है तो आप क्या करेंगे, उसे दोबारा से प्रेस कर देंगे तो क्या होगा, वो हट जाएगा। Update your knowledge. Bold makes a text darker than the surrounding text. Bold से क्या होगा, बाकी जो सराउंडिंग टेक्स्ट है उससे थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। Italics make the text slanted just like handwriting slants. जैसे हम अपने हाथ से लिखते हैं तो थोड़ी सी राइटिंग क्या होती है, स्लैंटेड होती है, टेढ़ी होती है, वैसी हो जाएगी। अंडरलाइन से क्या होगा, adds a line under the text, तो टेक्स्ट के नीचे लाइन आ जाएगी। ये इसकी शॉर्ट कीज़ हैं जो आपने पहले भी देखी अभी। Then changing the colour of text. अगर आप कलर चेंज करना चाहते हैं टेक्स्ट का, देन इससे क्या होगा, इससे अटेंशन ड्रॉ होती है। Select the text you want to colour. सबसे पहले उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है, देन होम टैब पे जाना है और इसी में आपको मिलेगा, ये ए लिखा होगा, उसके नीचे आपको एक ब्लॉक होगा, वो ब्लैक कलर का होगा, उसमें आप जो कलर चेंज करेंगे वो कलर उसमें हो जाएगा। Click on the down arrow of font colour. तो ये फॉन्ट कलर में जब आप क्लिक करेंगे आपको पूरा पैलेट ओपन होगा, कलर पैलेट, उसमें आप जो भी कलर क्लिक करेंगे वो कलर का वो टेक्स्ट हो जाएगा। Word applies the selected colour to the text और वो कलर इसमें अप्लाई कर देगा। We have applied red colour to the text. यहाँ पे इसमें रेड कलर अप्लाई किया गया है इसलिए यहाँ पे दिख रहा है।
हाईलाइटिंग टेक्स्ट, अब किसी टेक्स्ट को अगर आपको हाईलाइट करना है, ये देखिए यहाँ पे ये टेक्स्ट रेड कलर का हो गया है। You can draw attention to some part of the text in a document by creating highlights. With the use of color, highlighting text in a document is useful for making information that you may want to review or verify later. तो इससे क्या होता है, अगर आप किसी का अटेंशन ड्रॉ करना चाहते हैं किसी पर्टिकुलर पार्ट ऑफ, अ, डॉक्यूमेंट में या किसी टेक्स्ट पे, तो आप उसको हाईलाइट कर सकते हैं। उस कैसे उसको दूसरे कलर से हाईलाइट किया जा सकता है। उसके लिए सबसे पहले जाना है click on home tab. Home tab पे आप क्लिक करेंगे, then click on the down arrow of text highlight colour button. यहाँ पे आपको टेक्स्ट हाईलाइट कलर बटन मिलेगा। जस्ट जो आपने फॉन्ट का कलर चेंज किया था उससे पहले आपको मिलेगा। Click on the desired highlight colour, और यहाँ पे आपको जो भी कलर मिल रहे हैं, आप जो भी कलर में हाईलाइट करना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे। The mouse pointer changes to this, तो जो माउस पॉइंटर आपको ऐसा मिलता है ना, वो इस टाइप से चेंज हो जाएगा। Select each area of text you want to highlight, फिर आपको उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है इस माउस पॉइंटर से जिसको आपको हाईलाइट करना है। The text you select appears highlighted, तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे वो सेलेक्ट टेक्स्ट क्या हो जाएगा, हाईलाइट हो जाएगा। When you finish highlighting the text press escape key from the keyboard. जैसे ही आपका हाईलाइटिंग जितना आप करना चाहते हो उतना सेलेक्ट आप कर लोगे तो आप एस्केप की प्रेस कर सकते हो कीबोर्ड से। चेंजिंग अलाइनमेंट ऑफ टेक्स्ट, आप टेक्स्ट का अलाइनमेंट अपने अकॉर्डिंग, अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, लेफ्ट अलाइंड होता है, यानी कि आपको यहाँ लेफ्ट साइड में एक स्ट्रेट लाइन में टेक्स्ट अलाइंड मिलेगा। Select the text that you want to format, सबसे पहले उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है जो आप फॉर्मेट करना चाहते हो। फिर होम टैब पे जाना है, then click on the following buttons, आपको यहाँ पे कुछ बटन्स मिलेंगी, ठीक है। इसको देख के ही आपको समझ में आ जाएगा कि ये कैसे अलाइन होने वाला है टेक्स्ट। जैसा इसमें आपको दिख रहा है ना, सेम वैसे ही अलाइन हो जाएगा। अलाइन लेफ्ट में क्या होगा, सारा टेक्स्ट लेफ्ट साइड से अलाइन हो जाएगा, मतलब इधर तो आड़ी तिरछी लाइन हो सकती है, बट इधर क्या होगा, टेक्स्ट, टेक्स्ट जो टेक्स्ट है वो एक स्ट्रेट लाइन में अलाइंड रहेगा। सेंटर में क्या होगा, टेक्स्ट सेंटर में आ जाएँगे ऐसे, मतलब इधर से भी सेम शेप होगी और इधर से भी सेम शेप होगी। अलाइन राइट में क्या होगा, इधर राइट साइड जो है सीधी लाइन में टेक्स्ट रहेगा और इधर से आड़ा तिरछा। जस्टिफाई में क्या होगा, जो भी टेक्स्ट है जैसे भी है वो पूरा एडजस्ट हो जाएगा और आपको दोनों साइड स्ट्रेट लाइन में टेक्स्ट अलाइंड हुआ हुआ मिलेगा। The text displays the new alignment, जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे ना, जिस पे भी आपको क्लिक करना है आप उस पर क्लिक करिए और जिस पे भी आपने क्लिक किया है उस टाइप का वो अलाइनमेंट अपने आप ही हो जाएगा। जैसे यहाँ पे सिर्फ हेडिंग को अलाइन किया गया, उसको सेलेक्ट किया गया और उसको सेंटर में करने के लिए क्या किया गया, सेंटर कर दिया गया, तो वो सेंटर में आ गई heading. Title. To deselect the text click outside the selected area. उसके बाद क्या करना है, डिसलेक्ट करने के लिए बाहर क्लिक करना है। In this example we have used center line command. तो यहाँ पे सेंटर लाइन किया गया है। By repeating the step 1 2 3 select the remaining text and justify it. तो उसको करने के लिए बाकी को, जैसे यहाँ पे है जस्टिफाई किया गया है, तो पूरा टेक्स्ट आपको सेलेक्ट करना है और जस्टिफाई पे क्लिक कर देना है। So friends, I hope you enjoyed making the project by using the different features of Word. Now time to save it. तो आ, ये कह रहा है रोबो कि आपने इंजॉय किया होगा इस प्रोजेक्ट को बनाना और डिफरेंट फीचर्स जो आपने यूज़ किए हैं उसने आपका टाइम सेव किया होगा। अब हम इसको, सॉरी, इसको हम सेव करने का टाइम है। ओके, सेविंग अ डॉक्यूमेंट। तो डॉक्यूमेंट अब आपका क्रिएट हो चुका है, उसको आपको सेव करना है। The document must be saved into the memory of computer for its future use. तो इस जो भी डॉक्यूमेंट आपने क्रिएट किया है, अगर आप उसको फ्यूचर में यूज़ करना चाहते हो तो आपको उसको सेव करना चाहिए। Once the document is saved you can review and edit it later. तो अगर आपने उस डॉक्यूमेंट को सेव किया है तो बाद में आप उसको दोबारा से देख सकते हैं और चाहें तो उसको एडिट भी कर सकते हैं। File created in Word 2016 is saved with the file extension dot D O C X. तो जो भी फाइल वर्ड में सेव की जाती है उसका ये एक्सटेंशन होता है, यानी कि फाइल के नाम के बाद ये आपको मिलेगा extension. Click on the file tab, back stage view appear. जैसे आप फाइल पे क्लिक करेंगे, फाइल टैब पे बैक स्टेज व्यू आ जाएगा। Then click on the save और सेव एज ऑप्शन। यहाँ पे आपको सेव और सेव एज, सेव एज का ऑप्शन मिलेगा। You can even click the save button on the quick access tool bar to save the document. आप यहाँ पे क्विक एक्सेस टूल बार में ऊपर सेव का ऑप्शन मिलता है, वहाँ पे भी क्लिक करके सेव कर सकते हैं। Locations where you can save your file appear here. अब जो ये एरिया है ना, यहाँ पे लोकेशन होगा कि आप अपनी फाइल को कहाँ पे सेव कर रहे हैं, किस फोल्डर में सेव कर रहे हैं। Once you select a location, folders available at that location appear on the right side of the screen. तो जैसे आप उस लोकेशन को चूज़ करेंगे, यहाँ पे उस फोल्ड, उसमें, उस लोकेशन में जितने भी फोल्डर्स हैं वो आ जाएंगे। अगर आप इस फोल्डर में सेव करना चाहते हैं तो उस फोल्डर को आप क्लिक करेंगे। Click on browse, save as dialog box appear. तो जब आप ब्राउज पे क्लिक करेंगे, यानी कि आप लोकेशन को कौन से लोकेशन में सेव करना चाहते हैं, जब उस पर क्लिक करेंगे तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। Click on these area to navigate to the folder in which you want to save the document. अब यहाँ से आप उस एरिया को ढूंढ सकते हैं जहाँ पे आप अपना फोल्डर सेव करना चाहते हैं। अदरवाइज जो ओपन है आप उसमें भी सेव कर सकते हैं। Simply type a name for the document. यहाँ पे आपको उस डॉक्यूमेंट का नेम टाइप करना है, जो भी नेम आपको देना है। Then click on save. यहाँ पे आपको सेव बटन मिलेगी, उस पर आप क्लिक करेंगे तो फाइल सेव हो जाएगी।
Word save the document and the new file name appears on the title bar. तो जैसे ही ये सेव हो जाएगा, जो टाइटल बार होता है उसका नेम भी उसी फाइल के नेम से आ जाएगा जो आपने सेव किया है। The keyboard shortcut to save a document is control plus S. तो कंट्रोल प्लस एस क्लिक करके भी आपका ये पूरा स्टेप आप कर सकते हैं। आपको फाइल टैब में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये डायलॉग बॉक्स अपने आप ओपन हो जाएगा। सो इन अ नटशेल आपने क्या पढ़ा? आपने पढ़ा कि डॉक्यूमेंट को कैसे क्रिएट किया जाता है, फॉर्मेटिंग कैसे की जाती है, और Ms Word क्या है, is a word processing program है जो किसने डेवलप किया है, माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट में। और आपने देखा, आपने समझा कि किसी भी टेक्स्ट में कुछ चेंज करने के लिए आपको उसको सेलेक्ट करना पड़ता है। और फॉर्मेटिंग मीन्स क्या होता है, उसके लेआउट को चेंज करना जो टेक्स्ट आपने डॉक्यूमेंट में टाइप किया है। आप टेक्स्ट को अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, अलाइन कर सकते हैं, ताकि आपके डॉक्यूमेंट की जो प्रेजेंटेशन है वो एनहेंस हो जाए, अपीयरेंस एनहेंस हो जाए। और आप वर्ड 2016 में फ़ाइल किस एक्सटेंशन से सेव करते हैं, dot D O C X file extension के नेम से सेव करते हैं। सो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी हैं इस चैप्टर में। अब टाइम है एक्सरसाइजेज एंड क्वेश्चन आंसर्स का, जो हम अपने नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। So thanks for watching.